साथियों, आज जब भारत आजहादी के 75 साल बना रहा है, आजहादी के अमरित महोत्सम बना रहा है, तो वो आने वाले 25 साल, यानि आजहादी के सोंवे वर्स तक हिंदुस्तान को हमें कहां पहुचाना है, किस उंचाई को प्राप्त करना है, बिश्व में हमारी जन्नक कहां कहां कैसे कैसे घाड़ना है, आज हिंदुस्तान उस रोड में प्तैयार करने पर लगा हुआ है, आजहादी का ये अमृत काल, भारत की समर्दी का, संपनता का, एक बुलंद इतिहास लिखने वाला है दोस्तों, मैं जानता हूँ, कि ये जो संकल्प हमने लिये हैं, ये संकल्प आप पर भग बड़े हैं, लेकिन साथियों, मेरा जो लालन पालन हुआ है, मुझे जो संसकार मिले हैं, जिन जिन लोगों ने मुझे गढ़ा है, उसके कारण मेरी भी एक आदद बन गई है, मुझे मक्षन पर लकीर करने में मजा नहीं आता है, मैं पत्थर पर लकीर करता हूँ, लेकिन साथियों, सवाल मोदी का नहीं है, आज हिंदुस्तान से 130 करोड लोग, और मैं जपान में बैठे वियों लोगों के भी आँखों में वही देख रहा हूँ, आत्मविश्वास, 130 करोड देश्वासियों का आत्मविश्वास, 130 करोड संकल्प, 130 करोड सपने, और इस 130 करोड सपनों को पूर्ण करने का यह विराठ सामर्त्या, परणाम निश्चिर लेके रहेगा दोस्तों, हमारे सपनों का भारभ हम देख के रहेगा। आज भारत अपनी सभ्वेता अपनी संस्कृति अपनी संस्ताओं के अपने खोए हुए विश्वास को फिर से हांसिल कर रहा है दुनिया भर में कोई भारती आज सीना तान करके आख में आख मिला करके हिंदुस्तान की बात बड़े गर्वसे कर रहा है यह परिवर्तन आया है आज मुझे आने से पहले भारत के महानताओं से प्रभावित कुछ लोग जो अपना जीवन खपा रहे हैं से लोगों के दर्शन करने का मुझे मोका मिला और बड़े गर्वसे वो कह रहे थे योग की वाते वो योग को समर्पीत है जपान में भी शायदी कोई होगा जिसको योग की कलपना न हो हमार आयुवेद हमारी परमपरी चिके सा पद्धती आज कल तो हमारे मसाले सब दूर उसकी माहंग बढ़ रही है लोग हमारी हल्दी मगवा रहे इतना इने साथियों हमारी खादी वरना तो आज़ादी के बाद दिरे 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 वो नेताओं के कौश्यम बन करके रह गई थी आज उसका आज पुनर जिवन हो गया है खादी ग्लोबल बन रही है जी यही तो भारत के बदलती हुई तस्वीर है दोस्तों आज का भारत अपने अतीत को लेकर जितना गवरवानवीद है उतना ही टैक लेड, साइंस लेड, इनोवेशन लेड, टैलेंट लेड फ्यूचर को लेकर भी आशावान है दोस्तों का, आज है वी जसे खजएन वेशन आशावान रहाइब, जलेवेशन लेड़ में टतना है